आप सब लोगों के एक पाफ फिर से स्वागत है मेरा नाम है शुभम और आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा वीडियो लाया हूँ ना जहां पर तीन अलग-अलग इलेक्ट्रिक स्कूटर टीवेस ने पेश किये हैं आज हमारे पास में है टीवेस का इलेक्ट्रिक है यह आज आता है 2.200 के साथ में सिको नाम दीया गतफ यह जो है यह ए एस टी यह पहले आता था लग पेश किया गया था लेकिन इसको लांच नहीं किया गया था अभी इसको लांच कर我就 कर दीआ गया है 3.4 किल हटाटर 그 साथ में सबसे ज़्यारदा रेंज देने वह वाला i-cube scooter है इसमें 5.1 kWh का बैटरी पैक दिया गया है तो यह तीन अलग-अलग scooter है price क्या है range क्या है उसके बारे में बात करता हूँ सबसे पहले आप यह जा लिजे इसका एक्षोरूम प्राइज है 94,999 रुपीज है यानि मोटा-मोटा 95,000 रुपए है एक्षोरूम प्राइज हो जाता है और यह TBS के i-cube में सबसे सस्था electric scooter हो जाता है यह एक्षोरूम प्राइज था लखनों प्राइज अब यह जो है यह hij Teamwork i-cube st इसका एक्षोरूम प्राइज है 105,000 के आजाता है इसका एक्षो रूम प्राइज वहीं जो यह एस्टी है ना मतलब यह 5.1 किलो वाट आर वाला इसका एक्षो रूम प्राइज हो जाता है एक लाग पिच्चासी हजार रूपएजी है यहां वालाए 85,000 अब बात करते हैं रेंज की टॉप स्पीड की तो यहां पर क्या है ना आपको इसमें मिलेगी 75 किलो मेटर की रेंज सिंगल चार्ज करने पर यहां पर आपको मिल जाया गया एस्टी में आपको 100 किलो मेटर की र है यहां पर É चार्ज की खंटे में चार्ज कर देता है 908 वाट का यहां पर बैट रिके तो इसको चार्ज होने अगर आप आते हो तो यहां पर फुली डिस्टल इंस्ट्रूमेंट ट्रेस्टर तो मिल ही जाता है यह पूरा टच के साथ में आ जाता है 118 connected feature मिल जाते हैं यहां पर आप document वगरा भी save कर सकते हो call आएगी वह आप यहां से receive cut कर सकते हो साथ में क्या है 10x10 navigation का मिल जाता है document वगरा आप यहां पर save कर सकते हो यह आप यहां पर देखनों ना यह stick आ जाती है यानि HMI का feature मिल जाता है यहां से आप पूरा control कर पाते हो और अगर मैं आता हूं यहां पर iCube ST पर यह जो normal वाला है यहां पर seven inch का ही मिलता है इसका instrument cluster लेकिन यहां पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा यहां पर TPMS का feature मिल जाता है ST जो 5.1 kWh का है वहां पर भी मिल जाता है लेकिन में जो डिफरेंस है वो charging time का range का और battery pack का है वहीं जो जो सबसे सस्ता model है TVS का iCube यहां पर क्या है यह आ जाती है 5-inch instrument cluster के साथ में तो यहां पर क्या है आप देखोगे यहां पर यह हमाई वाला feature नहीं दिया गया है और यहां पर आपको buttons दिये गया है और यह यहां पर आते हो तो यह 5-inch का ही मिलता है लेकिन यहां पर Bluetooth connected feature के साथ में यह scooter यहां पर आ जाता है तो छोटी सी यहां पर इस्क्रीन दी गई है इसमें आटायर प्रेशर monitoring system नहीं मिलता है बागी अगर आप scooter देखते हो ना तो सारे scooter आपको एक ही जैसे नजर आते हैं जैसे आप यह सारे scooter यहां पर नजर डालोगे तो हाँ color में जरूर differences है जैसे कि आपको जो base model है वहाँ दो color मिलते हैं यहां पर चार और स्टी में चार आपको अलग-अलग colors देखने को मिल जाते हैं तो यहां पर यह चीज़े हैं और अगर weight की बात करें तो लगभ़ए एक से दो kg के आसपास में weight में इन तीनों scooter में differences आपको देखने को मिल जाते हैं तो यह मोटा मोटा जो difference था वो मैंने आपको यहां पर बताया और तो आप अपनी need के according आप scooter purchase कर सकते हो कैसा लगा आपको इन तीनों ही scooter का कंपरिजा मुझे comment box में जाके बताना और यह 2024 मोडल है अभी क्याना एक पहले से iCube आता था और S आता था दोनों की 100 km की रेंस थी लेकिन वहां थोड़े से features में differences थे तो यह क्या है कि company ने और date के है 2024 में क्योंकि लगातार electric scooter की डिमांड इंडिया मार्केट में बढ़ रही है तो मिलते हैं कि से और वीडियो में तब तक आप सभी लोग अपना ध्यान रखिए